Hello friends, welcome back to study Ka Panna. तो आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं प्रतिशत निकालना यानी कि percentage निकालना, ठीक है, बहुत ही आसान तरीके से। चलिए देखते हैं, समझते हैं percentage यानी प्रतिशत होता क्या है, ठीक है। देखिए प्रतिशत यानी कि percentage जो है इस शब्द से ही स्पष्ट हो जाता है कि प्रतिशत और percentage है क्या। देखिए प्रतिशत का मतलब देखिए साफ साफ यहाँ पर है। प्रतिशत का अगर हम संधि विच्छेद करें तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, प्रति प्लस शत, ठीक है, प्रति प्लस शत, यानी कि इसको अगर हम लोग बोलें तो प्रत्येक पर सौ, ठीक है, प्रत्येक पर सौ, ठीक है, यानी कि प्रतिशत का अर्थ ही है प्रत्येक पर सौ, ठीक है। अगर इसी तरह से हम लोग अगर percentage को भी तोड़ते हैं तो यहाँ से भी स्पष्ट होता है percentage यानी कि पर हंड्रेड, ठीक है। यहाँ से आप लोग को नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि प्रतिशत क्या है। प्रतिशत मतलब कि किसी भी चीज़ का समांश, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पर आपको एग्जाम्पल के लिए बोलें कि देखिए जीरो प्रतिशत, ठीक है, जीरो प्रतिशत, तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, अगर जीरो प्रतिशत है तो इसको हम लोग लिखेंगे क्या चीज़, जीरो बटे सौ। यानी कि आप लोग समझे होंगे कि प्रतिशत जो है वो खुद ही किसी भी चीज़ का सवा भाग है। जैसे कि यहाँ जीरो से प्रतिशत हटा तो सौ नीचे आया। जैसे कि यहाँ पे हम बोलें पच्चीस प्रतिशत, ठीक है, पच्चीस प्रतिशत, तो इसको अगर हम प्रतिशत को हटाएंगे तो क्या लिखेंगे, पच्चीस बट्टे सौ, ठीक है। इसी तरह से अगर हम यहाँ पर बोलें आपसे, देखिएगा कि यहाँ पर आपसे बोलें पचास प्रतिशत, ठीक है, पचास प्रतिशत, तो यहाँ प्रतिशत हटेगा तो कितना लिखेंगे आप, देखिए पचास बट्टे सौ, ठीक है। इसी तरह से अगर यहाँ पर देखें हम बोले आपसे सौ प्रतिशत, ठीक है, सौ प्रतिशत, तो इसको आप लोग क्या बोलेंगे, देखिए सौ बट्टे सौ, यानी कि सौ की कोई वस्तु का सौ है भाग, उसका सवा भाग। जैसे कि यहाँ जीरो है वस्तु तो इसका सवा भाग, यहाँ पच्चीस है तो सवा भाग। जैसे कि यहाँ पर देखिए पच्चीस प्रतिशत का मतलब समझ में आपको आ रहा होगा किसी भी चीज़ का, जैसे कि यह सौ है, सौ का पच्चीसवां भाग, ठीक है, यही आपका प्रतिशत होता है। अब हम लोग बात करते हैं प्रतिशत निकाला कैसे जाता है। चलिए देखते हैं प्रतिशत किस प्रकार से निकाला जाता है। देखिएगा, देखिए प्रतिशत में सवाल आपसे इस प्रकार से पूछा जाता है कि जैसे यहाँ पर देखिए अभी आपको हम बता दिए कि प्रतिशत होता क्या है, तो यहाँ पर देखिए पूछा जाएगा कि पाँच सौ का तीस प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो इसको आपको ज्ञात करने के लिए देखिए क्या करना होता है, तो जो भी संख्या आपको दी गई है, यहाँ पाँच सौ दिया है तो आपको पाँच सौ को यहाँ लिखना है, ठीक है। उसके बाद देखिए इस का को हटाना है और आपको गुणे का चिन्ह लगा लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखिए तीस दिया है, तो हमने आपको बताया था कि जीरो प्रतिशत यानी कि जीरो बट्टा सौ, पच्चीस प्रतिशत यानी पच्चीस बट्टा सौ, उसी प्रकार से यहाँ तीस प्रतिशत है तो तीस बट्टा सौ, यानी कि कुल मिला के कहने का अर्थ यह है प्रतिशत हटेगा तो उसके नीचे सौ आएगा, ठीक है। अब यहाँ देखेंगे हम लोग जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया तो आपका यहाँ पे देखिए कितना आ जाएगा, पाँच गुणे कितना हो जाएगा तीस, ठीक है। तो आप यहाँ पे गुणा करिए कितना आ जाएगा आपका, देखिएगा पाँच तिया पंद्रह, ठीक है, एक सौ पचास जो आएगा, एक सौ पचास यह आपका आंसर आ जाएगा। यानी कि पाँच सौ का तीस प्रतिशत जो है, पाँच सौ रुपये का तीस प्रतिशत जो है आपका एक सौ पचास रुपये हो जाएगा, ठीक है। I hope कि आपको प्रतिशत समझ में आ गया होगा। चलिए एक और भी प्रश्न को हम लोग लेते हैं ताकि आप लोग को एकदम आसान से समझ में आ जाए। देखिएगा दूसरा प्रश्न हम लोग देख लेते हैं ताकि आप लोग के सारे डाउट क्लियर हो जाएं। यहाँ देखिए दो सौ निन्यानवे का हमें क्या करना है, बीस प्रतिशत निकालना है। तो देखिए दो सौ निन्यानवे का बीस प्रतिशत आप लोग निकालेंगे तो कितना आएगा। देखिए सबसे पहले हम लोग आपको बताया कि दो सौ निन्यानवे जो भी संख्या दिया है उसको आप यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है, और इस का को हटाएंगे, गुणे का चिन्ह लगाएंगे और यहाँ पर देखिए बीस है, प्रतिशत हटता है तो नीचे सौ आता है, ठीक है, इतना काम कर लेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा। आप देखिए ऊपर में बचा दो सौ निन्यानवे गुणे दो, तो सबसे पहले आप लोग इसको गुणा करके ही लिख लीजिए। तो देखिए यहाँ पर आपको दो सौ निन्यानवे में दो से गुणा करिएगा कितना आएगा, देखिए यहाँ पर दो सौ निन्यानवे में गुणा करिएगा तो आपका आ जाएगा यहाँ पर देखिए यहाँ पे एक बार कर लेते हैं गुणा ताकि आप लोग को समझ में आ जाए। दो सौ निन्यानवे में गुणा करेंगे दो से, ठीक है, तो दो निमा अट्ठारह का आठ हासिल यहाँ पर एक हो जाएगा, दो निमा अट्ठारह एक उन्नीस का नौ हासिल एक हो जाएगा, दो दूना चार एक पाँच, पाँच सौ अंठानवे आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पाँच सौ अंठानवे को लिख लेंगे। उसके बाद देखिए नीचे में दस है तो दस नीचे लिख लेंगे। अब आपको पता है किसी भी संख्या में दस से या सौ से भाग देना बहुत ही आसान होता है, वह किस तरह से देखिएगा। जब भी आपको इसमें दस से भाग देना हो किसी भी संख्या में तो आप उस संख्या में एक अंक छोड़ के दशमलव लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए दस से भाग दीजिएगा तो कितना आ जाएगा आपका, उनसठ दशमलव आठ आ जाएगा, ठीक है। यानी कि दो सौ निन्यानवे रुपये का बीस प्रतिशत अगर आप निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, उनसठ रुपये अस्सी पैसे आपका आ जाएगा, ठीक है। तो I hope कि आप लोग को प्रतिशत निकालना समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।